नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल PRINCE EDUCATION POINT पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं RPF Constable की आपका ऑनलाइन फॉर्म आपको किस तरीके से अप्लाई करना है। पूरा मैं स्टेप बाय स्टेप जानकारी आपको साथ में शेयर करेंगे। साथ ही मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि आपको पूरा रजिस्ट्रेशन से लेकर फाइनल प्रिंट तक का प्रोसेस आपको किस तरीके से करना होगा। दोस्तों आप सभी इस वीडियो को कंप्लीट देख लीजिएगा, जिसके बारे में मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आप इसी तरह की अपडेट पाना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन बटन प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। सबसे पहले दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, देखिए आपको अपना फॉर्म अप्लाई करने से पहले एक बार आपको नोटिफिकेशन को रीड आउट कर लेना चाहिए, जो कि नोटिफिकेशन आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, जो कि आप लोग देख सकते हैं। इसकी जो एप्लीकेशन डेट थी वो आपकी 15 अप्रैल से स्टार्ट हो चुकी थी और इसकी जो लास्ट डेट है आपकी 15 मई आपकी लास्ट डेट आपकी रखी गई, सॉरी 14 मई आपकी लास्ट डेट रखी गई। और आप इसमें करेक्शन भी करना चाहते हैं तो इसमें करेक्शन भी कर सकते हैं 15 मई से लेकर 24 मई के बीच में, ठीक है भाई। लेकिन उसके लिए आपको पेमेंट लगेगा। इसमें simply tenth pass candidate apply कर सकते हैं, ऑल ओवर इंडिया से किसी भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। एज लिमिट जो होती है इसकी 18 से 25 साल आपकी रहती है, ठीक है। बाकी और रिलैक्सेशन आपको छूट भी दी जाती है बाकी, और आप लोग इस नोटिफिकेशन को एक बार रीड आउट करके चेक कर लीजिएगा, ठीक है भाई। तो चलिए बात कर लेते हैं अब आपके देखिए कंप्लीट डिटेल में कि आपको अपना फॉर्म कैसे अप्लाई करना है। फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपको करना कुछ नहीं है, सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मैं आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। सिंपली आपको यहाँ यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे आपको इस तरीके से इंटरफेस आपको दिखाई देगा। यह है आप सभी की ऑफिशियल वेबसाइट जहाँ से आप अपना फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, ठीक है भाई। तो यहाँ पे एक ऊपर आपको अप्लाई बटन मिलेगा, यहाँ पे अप्लाई बटन पे आपको क्लिक करना है। और अभी तक आपने पहले कभी भी रेलवे का फॉर्म नहीं भरा है, जैसे कि अभी पहले टेक्नीशियन की वैकेंसी आई थी, ठीक है, असिस्टेंट लोको पायलट की वैकेंसी आई थी, अगर आपने उसमें अप्लाई किया हो तो आप, आप ऑलरेडी have an account पे क्लिक करेंगे। अगर आपने उस पर नहीं क्लिक किया है, मतलब पहले आपने आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट पे रजिस्ट्रेशन नहीं कर रखा, तो सिंपली आप लोग यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको क्रिएट एन अकाउंट का, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको ओके कर देना होगा। ओके करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस खुलेगा, जो कि आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे आपसे पूछेगा नेशनलिटी यानी इंडियन कैंडिडेट है तो इंडियन पे यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे इंडिया पे। उसके बाद आपका जो भी नाम है इस तरीके से यहाँ पे आपको अपना नाम डाल देना है। मान लो मेरा नाम प्रिंस है तो आप लोग इस तरीके से मैं यहाँ पे प्रिंस डाल देता हूँ, ठीक है। उसके बाद आपको फिर से दोबारा से रिफाइव दोबारा से टाइप करना होगा जो भी आपका नाम है उस तरीके से आपको अपना नाम डालना है। लेकिन नाम जो डालना है वो आपको अपनी टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग डालना है। उसके बाद नाम चेंज है तो यस करेंगे, नहीं तो सिंपली आप नो पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप लोग अपनी डेट ऑफ बर्थ को इस तरीके से यहाँ पे डालोगे, ईयर पे सेलेक्ट करोगे और जो भी आपकी ईयर है वो इस तरीके से आप लोग सेलेक्ट कर लोगे। एग्जाम्पल के लिए मैं कुछ भी कर रहा हूँ लेकिन ये आपका रियल नहीं है, ठीक है भाई। तो इस तरीके से आप कुछ भी कर सकते हैं, जैसे कि मैं आपके सामने कर रहा हूँ, ठीक है। ये मैंने कर लिया। इसी तरीके से आपको फिर से यहाँ पे वेरीफाई करना पड़ेगा, लेकिन इसके लिए आपको क्या करना है कि आपको नंबर ही टाइप करने पड़ेंगे सिंपली, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे कर लिया, उसके बाद आपको इस तरीके से टाइप कर लेना है, ठीक है। और जैसे आप अपना डिटेल को वेरीफाई करते जाओगे तो यहाँ पे आपको टिक का निशान भी लगता जाएगा, ठीक है। उसके बाद मेल है या फीमेल है वो आप लोग सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे। उसके बाद दोबारा से आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपके जो भी पिताजी का नाम है वो अपने पिताजी का नाम डाल देंगे। मैं एग्जाम्पल के लिए मैंने कुछ भी नहीं डालना है, ठीक है। इसी तरीके से आपको यहाँ पे भी वेरीफाई कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे अगले कॉलम में आपको अपनी माताजी का नाम डालना है। जो भी डिटेल डालनी है आप लोग अपनी टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग डालनी है।
उसके बाद आप लोगों को फिर से अपनी माता जी का नाम री एंटर करना होगा। उसके बाद जो भी आपका आधार नंबर है वो आप लोग यहाँ पे आधार नंबर डालोगे और वेरीफाई करोगे तो आपका आधार वेरीफाई हो जाएगा, ठीक है। अगर आपके पास आधार नहीं है तो I I I do not have Aadhaar पे क्लिक करेंगे और आप लोग उसकी बाकी जो सेकंड आईडी है वो आईडी आप लोग दे सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी है। ईमेल आईडी डालने के बाद आपको यहाँ पे जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना है और ईमेल आईडी पे आपका ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको इन कॉलम में डाल देना है, ठीक है भाई। उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको एक अपना मोबाइल नंबर डालना है, जो भी आपका पर्सनल मोबाइल नंबर हो वो अपना मोबाइल नंबर आप लोग इस कॉलम में डालोगे, ठीक है। उसके बाद आपको जनरेट ओटीपी पे क्लिक करोगे तो मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे अपना अपना पासवर्ड आपको क्रिएट करना है और पासवर्ड जो होना चाहिए वो आप लोगों को कॉम्बिनेशन जो है स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए, ठीक है, एक कैपिटल कैरेक्टर होना चाहिए, ठीक है। इसमें एक, जिसमें कि अगर मैं बताना चाहूँ एक कैपिटल कैरेक्टर हो, एक स्मॉल लेटर हो और एक आपका स्पेशल कैरेक्टर हो, ठीक है, और साथ ही एक नंबर भी आपका होना चाहिए। तो इस तरीके से आप लोग कुछ भी डाल सकते हो, ठीक है। जैसे कि मान लो मेरा नाम प्रिंस है तो मैं इसका पासवर्ड मान लो इस तरीके से डाल लेता हूँ, ठीक है। अगर आप चाहें तो कुछ भी आप लोग डाल सकते हैं, ठीक है भाई। आप लोग, मैंने अपना डाल लिया। इसी तरीके से यहाँ पे आपको फिर से वेरीफाई करना पड़ेगा, ठीक है। जब तक मैं इसको वेरीफाई नहीं करूँगा तो यहाँ पे ये आपका मानेगा ही नहीं, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे आपको जो है कर लेना है, ठीक है भाई। फिलहाल मैं इसको नहीं कर रहा हूँ, फिलहाल हटा दे रहा हूँ, ठीक है ना। इस तरीके से आपको कर लेना है। उसके बाद ये जो आपको दिख रहा होगा कैप्चा कोड पच्चीस पंद्रह है, तो यहाँ पे आपको पच्चीस पंद्रह इस तरीके से डाल लेना है, ठीक है। और जैसे ही आप इस कैप्चा कोड को डाल लेते हो यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे बोला पहले पासवर्ड फिलअप करो, जैसे कि मैं अभी पासवर्ड फिलअप करता हूँ, ठीक है। एक मिनट, अब मैंने पासवर्ड फिलअप किया अभी आपके सामने, ठीक है। उसके बाद देखिए मैं आपको फिर से वेरीफाई करता हूँ यहाँ पे पासवर्ड को, देखिए यहाँ पे टिक लग चुका है यहाँ पे। उसके बाद ये जो कैप्चा कोड है आप लोगों को इस तरीके से कैप्चा कोड को डाल लेना है, ठीक है। और जैसे इस कैप्चा कोड को डालोगे तो यहाँ पे दोनों टिक आ जाएंगे और आपको डिटेल को अच्छी तरह से चेक कर लेना है कि जो भी डिटेल आपने डाली है वो सही डाली है नहीं। अगर आपने गलत डाली हो तो उसको आप लोग सही कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपको एक प्रीव्यू एंड क्रिएट अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा। उसके बाद आपका जो फॉर्म है कंप्लीट, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या होगा कि आप पीछे अपना इस तरीके से टैब पे आओगे। उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको यहाँ पे ऑलरेडी have an account को क्लिक करना होगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप अपना रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। तो सिंपली जो भी आपने अपना मोबाइल नंबर डाल के ईमेल आईडी डाल के डाला है वो अपना ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आप कुछ भी डाल सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। या उसके बाद आपने जो भी पासवर्ड क्रिएट किया होगा वो आप लोग पासवर्ड डालोगे। और उसके बाद क्या होगा कि जो आपका कैप्चा कोड है, जैसे कि यहाँ पे जो कैप्चा कोड पड़ा हुआ है वन वन, ठीक है, तो इस तरीके से आपका जो भी कैप्चा कोड है वो आप लोग कैप्चा कोड यहाँ पे डाल लोगे, ठीक है। और डालने के बाद आप सिंपली यहाँ पे लॉगिन बटन पर क्लिक करोगे, ठीक है। जैसे दोस्तों आप अपना आईडी पासवर्ड डाल लोगे, उसके बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। सिंपली आपको एक ऑनलाइन एप्लीकेशन का फॉर्म मिलेगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना और जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अगर आप सब इंस्पेक्टर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो सब इंस्पेक्टर के लिए ऊपर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और आप कांस्टेबल के अप्लाई करना चाहते हैं तो कांस्टेबल पर क्लिक करेंगे, ठीक है। मान लो हम कांस्टेबल पे करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको टिक करना होगा इस तरीके से। टिक करने के बाद आपको सिंपली नेक्स्ट बटन पर ले जाना है और नेक्स्ट बटन पर ले जाने के बाद आपको जो भी डिटेल्स है, जो भी आपने अपने रजिस्ट्रेशन के टाइम पर डिटेल दी होगी वो आप सभी के सामने आ जाएगी, ठीक है। और अगर आपने पहले भी कभी डिटेल को अपना डाल रखा है तो वो भी डिटेल आप सभी के सामने आ जाएगी, ठीक है। मान लो अगर आपने पहले कभी भी फॉर्म भर रखा हो तो वो डिटेल भी आपकी ये ले लेता है, ठीक है।
अगर ये नहीं लेता है तो सिंपली इन कॉलम में तो आपकी डिटेल आई जाएगी, ठीक है। उसके बाद अगर आप मैरिड हैं या अनमेरिड हैं तो इस तरीके से यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका रिलीजन जो भी है अपना रिलीजन सेलेक्ट करेंगे, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई और ये जो भी है आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मदर टंग क्या है आपकी, देखिए हिंदी, इंग्लिश कुछ भी आपकी मदर टंग है वो आप लोग यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको एग्जामिनेशन किस लैंग्वेज में देना है वो अपना लैंग्वेज यहाँ पे आप लोग सेलेक्ट कर लोगे। मान लो हम हिंदी में देना चाहते हैं तो हिंदी पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है कि अपना आइडेंटिफिकेशन मार्क्स डालना है, जैसे कि इस कैंडिडेट के जो है एक फोर हेड पे जो है आपका कट का सिंबल है तो वो अपना डाल दिया यहाँ पे, ठीक है। और उसके बाद आपका चेस्ट कोई भी अपना सेकंड अपना जो भी आइडेंटिफिकेशन मार्क्स है वो डाल सकते हैं, अगर नहीं है तो सिंपली नो मार्क्स फिल करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद आपकी जो भी कैटेगरी है वो आप लोग अपना कैटेगरी को सेलेक्ट करोगे, ठीक है। मान लो ओबीसी है तो ओबीसी सेलेक्ट करेगा, जनरल है तो जनरल, एससी, एसटी जो भी है अपना कैटेगरी आप लोग सेलेक्ट करेंगे। मान लो हमने ओबीसी सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद आप क्रीमी लेयर है, नॉन क्रीमी लेयर है, वो भी आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद अपना कास्ट सर्टिफिकेट जो भी है वो अपना कास्ट सर्टिफिकेट आपको डालना पड़ेगा, ठीक है। कहाँ से आपका इंस्टीट्यूट ये आपका जारी हुआ है वो आपको यहाँ पे डालना होगा, ठीक है। जैसे भी आपका जहाँ से भी जारी हुआ वो अपना वो डिटेल आप लोग डालोगे, ठीक है। अथॉरिटी क्या है, उसके बाद कौन से स्टेट से हुआ वो आप लोग स्टेट अपना डालोगे। उसके बाद क्या करना है कि किस डेट में हुआ वो अपना डेट, डेट आप लोग यहाँ पे उस डेट को सेलेक्ट करोगे जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट इशू हुआ है, ठीक है। उसके बाद कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको अपना जो है स्टेट सेलेक्ट करना है, जो भी आपका स्टेट हो, मान लो हमारा उत्तर प्रदेश है तो स्टेट सेलेक्ट करेंगे। आपका डिस्ट्रिक्ट क्या लगता है वो अपना डिस्ट्रिक्ट आप लोग यहाँ पे सेलेक्ट करोगे। उसके बाद आपकी क्या अपना पूरा एड्रेस है वो अपना एड्रेस यहाँ पे टाइप कर लोगे, जैसे कि मैंने एग्जांपल के लिए कर दिया है, ठीक है। उसके बाद आपका जो भी सिटी है वो अपना सिटी आप लोग टाइप करोगे और आपका जो पिन कोड है वो अपना पिन कोड भी आप लोग टाइप कर लोगे, ठीक है। और आपका देखिए परमानेंट और करस्पॉन्डेंस एड्रेस अगर सेम है तो आप लोग यहाँ पे टिक करोगे, अगर अलग अलग है तो अलग अलग की उसकी भी डिटेल आप लोग दे सकते हो, ठीक है। और ये देने के बाद आप सिंपली सेवन नेक्स्ट पे क्लिक कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आप सभी के सामने खुल के आएगा। तो आप लोगों को क्या करना है कि यहाँ पे अगर आप एक्स सर्विस मैन हो तो आप यस पे क्लिक करेंगे और आप नहीं हो तो सिंपली नो पे क्लिक कर दोगे। उसके बाद यहाँ पे पीडब्ल्यूडी डिसेबिलिटी कैंडिडेट्स के लिए बोलता है अगर आप बेंचमार्क आप पीडब्ल्यू डिसेबिलिटी पर्सन है तो आप लोग यस करेंगे, उसकी डिटेल देंगे, ठीक है। और अगर आप नहीं है तो सिंपली आप लोग यहाँ पे नो करेंगे, ठीक है। यहाँ पे पीडब्ल्यूडी वाले वैसे एलिजिबल ही नहीं है, ठीक है। तो सिंपली आपको यहाँ पे नो पे क्लिक करना है। उसके बाद अगर आपका ईबीसी होल्डर है आप तो यस करेंगे, नहीं तो नो पे क्लिक कर देंगे। और ईबीसी अगर आप होंगे तो उसकी डिटेल आप लोग देंगे, जैसे कि यहाँ पे आपका पचास हज़ार से पर यहाँ पे इनकम आपका कम होना चाहिए तो वो आपकी डिटेल दे रखी है, तो उस चीज़ को आप लोग देख लोगे, ठीक है। और अगर आप नहीं है तो सिंपली आप लोग क्या करोगे, नो पे क्लिक कर दोगे, ठीक है। उसके बाद आपको रेलवे के आप एम्प्लॉय हैं तो एम्प्लॉय होंगे तो यस करिए, अगर आप हैं तो अपना कहाँ पे काम किया है, क्या एनओसी है, सारी डिटेल आपको देनी पड़ेगी। और नहीं है तो सिंपली आप लोग नो पे क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपसे बोलता है कि आपको नेम ऑफ द डिपार्टमेंट अपना कहाँ पे अपना कर रखा है ये आपको वो बोलेगा, ठीक है। तो अगर आप अपने कर रखा कहीं तो ठीक है, नहीं तो आप रेलवे में नहीं करा तो सिंपली आप लोग नो पे क्लिक कर सकते हो, ठीक है भाई। उसके बाद आपको यहाँ पे बोलेगा आपने अप्रेंटिसशिप की है तो अगर आपने करी है अप्रेंटिसशिप तो यहाँ पे आप लोग यस करिए, उसकी डिटेल डालिए, अगर नहीं किया तो सिंपली आप लोग यहाँ पे नो कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद जो भी आपका अकाउंट नंबर होगा वो अकाउंट नंबर सारी डिटेल आप सभी के सामने आ जाएगी, ठीक है भाई। तो एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे आपको कुछ डाल दिया है, इसको आप लोग देख सकते हो, ठीक है ना।
उसके बाद आपको एग्जाम जो भी आपने डिटेल डाली हो वो अपना डिटेल आप लोग अपना अकाउंट नंबर डालोगे, जो कि आपका फॉर्म अपना जैसे भरते हो, मान लो जनरल के लिए पाँच सौ रुपये है फीस आपकी जनरल ओबीसी के लिए, और एस सी एस टी के लिए जो फीस है वो आपकी ढाई सौ रुपये है, ठीक है। तो आपको क्या होगा कि आप अपना पेपर जब दे दोगे तो आपका जो पेमेंट है वो आपका इसी अकाउंट में वापस आ जाएगा। उसके बाद सिंपली आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर सकते हो, ठीक है भाई। तो अकाउंट नंबर जो भी डिटेल हो आप लोग अच्छे से डालें, क्योंकि जो भी पैसा आएगा जब आप अपना पेपर दे लोगे तो जो आपकी फीस लगी होगी वो आपकी रिफंड हो जाएगी। जैसे कि मान लो जनरल ओबीसी की जो है चार सौ रुपये फीस रिफंड होगी और आपके एस सी एस टी के लिए ढाई सौ रुपये आपकी रिफंड हो जाएगी, ठीक है। तो वो भी आप लोगों को कर लेनी है और डालने के बाद आपको सिंपली सेवन एक्स पे क्लिक कर उसके बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आप सभी के सामने खुलेगा। देखिए आपकी जो टेंथ की डिटेल होगी वो आप सभी के सामने आ जाएगी और अगर आपको किसी भी तरह की दिक्कत लगती है तो यहाँ पे आपको एक एडिट का ऑप्शन मिलेगा, इसको एडिट भी कर सकते हो आप लोग, ठीक है। अगर आपको सही लगती है तो कोई दिक्कत नहीं है, सिंपली आप इसको कैंसिल कर दो, ठीक है। उसके बाद आपको अगर आप टेंथ से ही भरना है जैसे कि कांस्टेबल का फॉर्म, अगर आप अदर कोई क्वालिफिकेशन डालना चाहते हैं तो इसमें आप लोग ऐड क्वालिफिकेशन क्लिक करेंगे और आप उसकी डिटेल डालेंगे। जैसे कि मैं ऐड क्वालिफिकेशन करता हूँ, ठीक है। क्वालिफिकेशन यहाँ पे आपको बोलेगा कि आपका क्या क्वालिफि-, यहाँ पे टेंथ ही सिंपली मांगा गया है, जैसे कि आप कांस्टेबल के लिए चाहते हैं, ठीक है। अगर आप एस आई के लिए भरते हैं तो आप लोग और भी डिटेल डाल सकते हैं, ठीक है। फिलहाल इसकी कोई जरूरत नहीं है तो हम सिंपली सेवन नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आप सभी के सामने आएगा। तो यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं कि अपना जो भी अगर आप पहले फॉर्म भर रखा होगा तो आपका ऑलरेडी फॉर्म आ जाता है, अगर नहीं भरा तो सिंपली आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से फॉर्म आपको अपलोड करना है, फोटो आपको अपलोड करना है। फोटो जो अपलोड करना है देखिए तीस के बी से लेकर सत्तर के बी के बीच आपका उसका साइज होना चाहिए। फोटो का बैकग्राउंड जो व्हाइट बैकग्राउंड होना चाहिए ये भी आपको चेक करना है। और फोटो का जब अपलोड करें तो इस तरीके से फोटो देख लें कि ये जो आपके कुछ सैंपल्स दिए हुए हैं इनमें से कोई भी फोटो आप लोगों को इस तरीके का फोटो अपलोड नहीं करना है। इस तरीके का फोटो अगर आप अपलोड करते हो तो उस कंडीशन में आपका जो फॉर्म है वो आपका रिजेक्ट हो जाएगा, ठीक है भाई। तो इस चीज़ों को भी आपको चेक कर लेना है। इस तरीके का फोटो आपको अपलोड करना है जो कि व्हाइट बैकग्राउंड के साथ में होना चाहिए, एकदम विजिबल हो, अच्छी तरह से आपको देख लेना है, ठीक है। उसके बाद आपका जो सिग्नेचर है वो आपके तीस के बी से लेकर सत्तर के बी के बीच में होने चाहिए और सिग्नेचर ब्लू या ब्लैक पेन से होनी चाहिए। साथ ही आपको जो सिग्नेचर है वो आपका रनिंग लेटर में होनी चाहिए, ठीक है। ये आप लोग देख लीजिएगा, रनिंग, रनिंग कंडीशन में आपका सिग्नेचर होने चाहिए, ये भी आप लोग देख लीजिएगा, जैसे कि इस कैंडिडेट के किए हुए हैं। उसके बाद अगर आप लोग देखिए मैंने यहाँ पे ब्राउज फाइल पे क्लिक करके अपना अपलोड कर सकते हैं, आपके जहाँ भी मोबाइल फोन लैपटॉप में है वहाँ पे आप लोग कर सकते हो, ठीक है भाई। उसके बाद आपको सिंपली सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करना हो, सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करोगे उसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आप जहाँ पे भी आप फॉर्म यहाँ पे आपको डिक्लेयर करना होगा, आई हेयर बाय डिक्लेयर, इस पर आपको टिक करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे जो भी आपका प्लेस है जहाँ से भी आप अपना फॉर्म अप्लाई कर रहे हो वो डिटेल आप लोग डालोगे। जैसे कि मैं आपका फॉर्म की डिटेल जहाँ से मैं फॉर्म भर रहा हूँ वो अपने डिटेल यहाँ पे डाल देता हूँ, ठीक है भाई। जैसे कि मैंने इसकी डिटेल डाल दी है और आपकी डिटेल आपकी डेट आपके सामने आ जाएगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको प्रीव्यू का, तो सिंपली आपको प्रीव्यू बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रीव्यू बटन पे क्लिक करोगे तो आपकी जो भी डिटेल होगी वो सारी डिटेल आप सभी के सामने आ जाएगी, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है भाई। उसके बाद आपको क्या करना है कि देखिए आपको इस डिटेल को देख लेना है। अगर आपको किसी भी तरह की दिक्कत लगती है तो यहाँ पे इसको आई I have check recheck पे क्लिक करना है। उसके बाद अगर आपको दिक्कत लगती है तो यहाँ पे आप एडिट कर सकते हो और नहीं लगती तो सिंपली आपको सबमिट कर सकते हो, ठीक है भाई।
और जैसे दोस्तों आप फॉर्म को सबमिट कर दोगे तो आपका जो भी पेमेंट होगा वो आप सभी के सामने आ जाएगा। अगर मान लो आपकी ढाई सौ रुपये फीस लगती है तो आपकी ढाई सौ आ जाएगी और पाँच सौ लगती है तो आपकी पाँच सौ आप सभी के सामने आ जाएगी। उसके बाद आपको पे नाउ पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको टिक करना होगा। यहाँ पे I agree पे टिक करने के बाद आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है और जैसे ही आप प्रोसीड पे क्लिक करोगे तो आपका पेमेंट के लिए बोलेगा। आप पेमेंट चाहें जैसे कर सकते हो, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, अगर आप कार्ड से कर रहे हैं तो उसकी डिटेल कार्ड नंबर डालेंगे, अकाउंट होल्डर नेम डालेंगे, एक्सपायरी मंथ और ईयर डालेंगे, सीवीवी डालेंगे, पे नाउ पे क्लिक करेंगे, ओटीपी आएगा, आप उसको वेरीफाई कर सकते हैं। नहीं तो आप सिंपली नेट बैंकिंग से करना चाहते हैं तो जिस भी आपकी बैंक है वो अपना बैंक सेलेक्ट करेंगे, उस बैंकिंग से भी नेट बैंकिंग से भी कर सकते हैं। और नहीं करना चाहते तो इसके थ्रू आपको यहाँ पे यूपीआई का भी ऑप्शन मिलता है, ठीक है। यूपीआई आईडी डालेंगे यहाँ पे, अगर आप यूपीआई से करना चाहते हैं तो यूपीआई आईडी डालेंगे, अगर आप क्यूआर कोड से करना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पे क्यूआर कोड डालेंगे और जनरेट यहाँ पे क्यूआर कोड आप सभी के पे नाउ पे क्लिक करेंगे तो क्यूआर कोड आपका जनरेट होकर आ जाएगा। और इस पर आपको ओटीपी जो आपका ढाई मिनट आपको मिलेगा, यानी कि तीन मिनट यहाँ पे देख सकते हैं, दो मिनट कुछ सेकंड आपको मिलने वाले हैं, वो आपको यहाँ पे पेमेंट कर देना है। जैसे कि मैं यहाँ पे पेमेंट अपना कंप्लीट करके आप सभी के सामने आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो इसके स्कैन करके आप लोग पेमेंट भी कर सकते हो, ठीक है भाई। जैसे दोस्तों आप लोग अपना पेमेंट कर दोगे तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस आप सभी के सामने आएगा, जो कि आप लोग देख सकते हैं। तो इन्होंने तीन फॉर्म भर रखे हैं जो कि ऑलरेडी आप लोग देख सकते हैं। अगर आपने और भी कोई फॉर्म भर रखे होंगे तो वो भी डिटेल आ जाएगी, और नहीं भरे होंगे तो उसकी डिटेल आपको नहीं आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग इसका एप्लीकेशन देखना चाहते हैं, पेमेंट हिस्ट्री देखना चाहते हैं, जो भी आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ठीक है भाई। मॉडिफिकेशन के लिए यहाँ पे मॉडिफाई आप लोग तभी कर पाओगे जब इसकी करेक्शन डेट है, जो कि आपको मैंने पहले स्टार्टिंग में बता दी थी, ठीक है। यहाँ पे आप लोग व्यू एप्लीकेशन पे क्लिक करोगे तो जैसे आप व्यू एप्लीकेशन पे क्लिक करोगे तो उसके बाद आपको कुछ इस तरीके, उसके बाद देखिए आप लोग व्यू एप्लीकेशन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप लोग इसका प्रिंट लेना चाहते हैं तो यहाँ पे प्रिंट एप्लीकेशन का ऑप्शन मिलेगा। आप इसको प्रिंट लेके अपना फॉर्म यहाँ पे जो भी आप फॉर्म भर रहे हैं उस पर आप वो सेव कर सकते हैं, ठीक है भाई। तो मैंने इसको नहीं करूँगा सेव, इसको छोड़ दूंगा। इस तरीके से आप लोग कंप्लीट तरीके से फॉर्म को भर सकते हो। ये था कंप्लीट प्रोसेस। तो दोस्तों जो भी था मैंने आपको कंप्लीट तरीके से बता दिया है। आई होप आप सभी के लिए वीडियो है वो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर अपने यार दोस्तों में कर सकते हैं। और इसी तरह की अपडेट पाना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन बटन भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाली जब जो भी अपडेट मैं लेके आऊँ आपको तुरंत का तुरंत उसका अपडेट मिल पाए। चलिए दोस्तों बाकी मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड वंदे मातरम।